नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि स्पष्ट आयु का साधन किस प्रकार से किया जाता है। जातक का जब जन्म होता है तो उसकी मृत्यु कब होगी, कितने वर्षों तक वह जीवित रहेगा, उसका परिमाण कितना होगा, इसको ज्ञात करने के लिए हमारे ज्योतिष शास्त्र में अनेक प्रकार की पद्धतियों का प्रयोग किया गया है। इस वीडियो के माध्यम से हम गणित के माध्यम से किस प्रकार से जातक के स्पष्ट आयु का परिज्ञान किया जाता है, ज्योतिष शास्त्र में कितने प्रकार की आयु का वर्णन किया गया है और कौन सी आयु आज के समय में स्पष्ट रूप से सटीक बैठती है, उसको एक उदाहरण के माध्यम से हम इस वीडियो में समझने का प्रयास करेंगे। और जैसा कि कहा गया है कि पूर्वमायु परीक्षेत पश्चात लक्षण मादृशेत, अर्थात सबसे पहले जातक के आयु का परीक्षण करना चाहिए और उसके बाद ही उसके शुभाशुभ लक्षणों का परिज्ञान करना चाहिए। तो क्या ज्योतिष शास्त्र के माध्यम से किसी भी जातक के या स्त्री जातक के स्पष्ट आयु का परिज्ञान किया जा सकता है? क्या यह संभव है? प्राचीन काल में अनेक ऐसे ज्योतिर्विद हुए हैं या ऐसे ज्योतिषी हुए हैं जो स्पष्ट रूप से जातक के स्पष्ट आयु का गणना करते थे और उसी के आधार पर उनके जन्म पत्रियों में वह स्पष्ट रूप से उनके आयु का उल्लेख करते थे। आज भी कई ऐसे ज्योतिषी हैं जो स्पष्ट रूप से आयु का परिज्ञान कर पाते हैं और वह पत्री में उसका फलादेश करते हैं। इसी प्रकार से हमारे पास एक जातक आए थे, उनका कॉल आया था और उन्होंने अपने आयु के बारे में पूछा कि महाराज हमारी आयु कितनी हो सकती है, उसका आप परिज्ञान करके बताइए। तो उसी के आधार पर यह वीडियो बनाया गया है और इसमें पूर्ण रूप से जो ज्योतिष शास्त्र की पद्धति है, वास्तविक पद्धति जो है, उसके विषय में वर्णन किया गया है। इस वीडियो में इसके लगभग तीन पार्ट हैं, तीन भागों में यह वीडियो बनाया गया है और प्रत्येक में उदाहरण देकर के इस बात को समझाया गया है। इस वीडियो में जो है मुख्य रूप से सत्याचार्य प्रतिपादित जो अंशायु विधि है उसी का उपयोग किया गया है। अन्य विधियों का भी उपयोग कालांतर में किया जाएगा। आप इस चक्र को देखें और इसके माध्यम से समझने का प्रयास करें। आयु का साधन जो होता है उसमें दो मुख्य विधियां होती हैं। पहली विधि होती है योगज आयु और दूसरी होती है गणितागत आयु। तो यहाँ पर हम गणितागत आयु की ही बात करेंगे। योगज आयु जो होता है वो रिष्ट आयु, परमायु, नियत आयु और अमित आयु, इनका गणित के माध्यम से साधन नहीं किया जाता है। लेकिन जो दूसरी आयु होती है जो गणित के माध्यम से साधन की जाती है उसके भी बहुत सारे भेद होते हैं। जैसे पहला भेद होता है अंशायु, जो नवमांश पद्धति पर पूर्ण रूप से आधारित है। दूसरा होता है पिंडायु, तीसरा होता है निसर्ग आयु, चौथा होता है मिश्र शर्मा द्वारा प्रतिपादित आयु और पांचवा होता है जीव शर्मा द्वारा प्रतिपादित जो आयु बताए गए हैं। इसमें भी निसर्ग आयु के दो, तीन, चार भेद होते हैं क्रमशः। तो कौन से आयु का ग्रहण कब करना चाहिए इसके विषय में भी आचार्यों ने अपने ग्रंथों में उस बात का प्रतिपादन किया गया है। यदि लग्न बलवान हो तो नवमांश पद्धति अर्थात अंशायु का विशेष रूप से साधन करना चाहिए। जन्म कुंडली में यदि सूर्य बलवान है तो पिंडायु का साधन करना चाहिए। जन्म कुंडली में यदि चंद्रमा सर्वाधिक बलशाली है तो निसर्ग आयु का साधन करना चाहिए और मंगल बलवान है तो अष्टक वर्ग से संबंधित आयु का साधन करना चाहिए। बुध के बलवान होने पर रश्मिजायु और शुक्र के बलवान होने पर कालचक्रायु और शनि के बलवान होने पर जो सभी प्रकार की आयु होती है उनका साधन करना चाहिए। तो यहाँ पर इस वीडियो में हम पहली जो आयु है, जो अंशायु है, उसी के विषय में बात करेंगे। इस अंशायु का अपना एक विशिष्ट महत्व है। अंशायु मूल रूप से नवमांश पद्धति पर आधारित आयु है, अर्थात ग्रह कितने नवमांश बीत चुका है उससे संबंधित जो आयु हमें प्राप्त होती है वही होती है नवमांश की आयु, उसी को कहते हैं अंश आयु। और यह अंश आयु सत्याचार्य जो हमारे एक प्रवर्तक स्वरूप हुए हैं सत्याचार्य, उनके द्वारा यह कथित है। हम जो ग्रहों के मित्र शत्रु सम इत्यादि जो भेद पढ़ते हैं वो सत्याचार्य द्वारा प्रतिपादित ही भेद है। तो बहुत सारे आचार्यों ने, जीव शर्मा ने या मय, यवन, मणिथ इत्यादि अनेक आचार्यों ने अपने अपने गणना के अनुसार विभिन्न प्रकार के आयु का साधन किया हुआ है। लेकिन जो सत्याचार्य द्वारा प्रतिपादित जो अंश आयु है या नवमांश संबंधित जो आयु है वही सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है और कालांतर के बहुत सारे आचार्यों ने भी इस आयु को सर्वश्रेष्ठ माना है और वह प्रत्यक्ष रूप से वह प्रदर्शित भी होता है, सत्य स्वरूप वह पाया जाता है। तो इस नवमांश आयु अर्थात अंशायु साधन के अनेक वैशिष्ट्य भी हैं और इसका मनुष्यों से या इस पृथ्वी से, भूमंडल से या वायुमंडल से इसका कैसा संबंध है उसके बारे में भी थोड़ा सा निर्देश बताया। तो सबसे पहली बात है कि आयु कर्म च वित्तं च विद्या निधन में च पंचेतान्यपि सृजन्ते गर्भस्थस्यैव देहिनः, अर्थात ब्रह्मा ने पांच चीज़ें मनुष्यों को उसके गर्भ में ही दे दी है। पहला जो प्रदान किया जाता है ब्रह्मा के द्वारा वह होती है आयु। आयु का मतलब है कि जन्म से लेकर के मृत्यु पर्यंत आपके पास कितनी प्राण शेष है, मतलब कितने प्राण आपको ब्रह्मा ने दिए हुए हैं। प्राण कहने का तात्पर्य यह है कि आप या स्वस्थ मनुष्य श्वास और प्रश्वास की प्रक्रिया को जितने समय में कर लेता है उसे कहते हैं हम एक प्राण। यदि एक स्वस्थ मनुष्य की गणना करें तो लगभग चार सेकेंड तुल्य काल का वह एक श्वास लेना और श्वास छोड़ना, ये दो विधियां लगभग चार सेकंड के तुल्य होती हैं और इसी को हम कहते हैं प्राण। और ये दस दीर्घ अक्षर समतुल्य होता है। तो ये जो नवमांश पद्धति पर आधारित हमारी सत्याचार्य की जो आयु पद्धति है वह अत्यंत सूक्ष्म पद्धति मानी जाती है और इस पद्धति में 108 वर्ष मनुष्यों की परमायु मान करके की जाती है। जैसे बारह राशियां हैं और एक राशि में नौ नवमांश होता है, तो बारह नवा एक सौ आठ अर्थात एक सौ आठ वर्ष की मनुष्यों की परम आयु मान करके इसकी गणना की गई है। और 108 का क्या महत्व होता है ज्योतिष शास्त्र में या अन्य स्थानों पर, वो आप जानते हैं ही। नक्षत्र भी सत्ताईस होते हैं और उनके चार चरण होते हैं, तो 108 वर्ष वहाँ भी प्राप्त हो जाता है। और नवमांश कहने का तात्पर्य एक प्रकार से यह भी है कि नक्षत्र पद्धति पर वह आधारित है। नक्षत्र का एक चरण बराबर एक नवमांश के तुल्य होता है, मतलब नक्षत्र का एक चरण यदि बीता मतलब एक नवमांश बीता, तो इसलिए यह नवमांश पद्धति अत्यंत श्रेष्ठ मानी जाती है। अंशायु साधन जो विधि है वो अत्यंत श्रेष्ठ मानी जाती है। इसमें अन्य सबसे महत्वपूर्ण तथ्य यह हो जाता है कि मनुष्य और पृथ्वी के सापेक्ष गति का यह सिद्धांत है। कैसे है तो आप देखें कि एक अहोरात्र में, मतलब एक दिन और रात मिला करके होती है हमारी साठ घटी, और साठ घटी को साठ से गुणा करते हैं तो आते हैं तीन सौ साठ पल, और छः से गुणा करते हैं तो आता है इक्कीस हज़ार छः सौ प्राण। षड्भि प्राण ही विनाड़ी, सात छः प्राण की एक विनाड़ी होती है, साठ विनाड़ी की एक नाड़ी होती है। तो छः प्राण की जब एक विनाड़ी कही गई है, मतलब उसी को हम कहते हैं पल। तो जब व्यक्ति छः प्राण ले लेता है तो एक पल होता है। तो छः प्राण कहने का मतलब, एक प्राण कहने का मतलब यही है कि चार सेकंड का जो काल होता है वह एक प्राण तुल्य होता है, अथवा एक स्वस्थ मनुष्य एक बार में प्राण का उत्सर्जन और ग्रहण जितने समय में कर लेता है उसको हम कहते हैं प्राण। तो एक दिन में यदि जो 24 घंटे होते हैं उसके समानांतर यदि माना जाए तो 21,600 प्राण होते हैं। मतलब स्वस्थ मनुष्य को एक दिन में 21,600 प्राण प्रदान किए गए हैं जीवन के लिए। यदि इससे वह अत्यधिक लेता है तो उसकी आयु का क्षरण हो जाएगा, और यदि इससे कम ग्रहण करता है तो उसकी आयु की वृद्धि होगी, क्योंकि सभी के लिए यह सीमित है 21,600। तो एक दिन में हमारे प्राप्त होते हैं 21,600 पल। अब आप देखिए, बारह राशियां हमारी होती हैं, बारह राशियां उसके तीस तीस अंश सभी में तो होते हैं हमारे 360 अंश, मतलब 360 डिग्री का हमारा जो एक भचक्र होता है। और उसको जब हम कला से गुणा करेंगे, एक अंश में 60 कला होती है, तो 60 से जब हमने गुणा किया तो भी हमारे पास प्राप्त हुआ 21,600 कला। मतलब जो हमारा एक संपूर्ण भूमंडल है, जो भचक्र है, वह होता है 21,600 कला का। और पृथ्वी जब भ्रमण करती है तो वो एक भ्रमण जो होता है उसका 21,600 प्राण के बराबर होता है। मतलब एक जब अक्ष पर वह भ्रमण करती है तो 21,600 प्राण उसमें होते हैं। तो आप देखिए, पृथ्वी का संबंध वायुमंडल नक्षत्र मंडल से किस प्रकार से है। आर्यभट्ट ने भी कहा है कि प्राणे नेति कलाम भम, अर्थात एक प्राण तुल्य में एक कला पृथ्वी चलती है। मतलब जब हम एक प्राण लेते हैं, मतलब एक बार श्वास का लेना और श्वास का छोड़ना जब काल होता है तो उतने समय में पृथ्वी एक कला तुल्य चल चलती है। कला कहने का मतलब यह है कि अंश का साठवां हिस्सा। तो ये अत्यंत ही महत्वपूर्ण और वैज्ञानिक पद्धति है जो अंशायु साधन की पद्धति बताई गई है सत्याचार्य द्वारा। तो इसका प्रत्यक्ष संबंध हमारे जीवन से है और इसीलिए इस पद्धति को अनेक आचार्यों ने सर्वश्रेष्ठ पद्धति के रूप में स्वीकार किया है। तो अब चलते हैं इसका साधन कैसे करना चाहिए। सत्याचार्य प्रतिपादित जो अंशायु विधि है उसका साधन कर, कैसे करना चाहिए। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है तो आप इसे पूरा जरूर देखिएगा क्योंकि यह अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो आप सभी के लिए लाया गया है। तो सत्य बृहद जातक में आचार्य सत्य ऐसा कहते हैं कि उनके आयु का जो ज्ञान किया जाता है तो उसमें सबसे पहले ग्रह जितने नवमांश भुक्त हो चुके हैं उतने ही वर्ष उनकी आयु होती है। तो अंशायु साधन की विधि इस प्रकार से है कि लग्न सहित सूर्यादि सात ग्रहों के राशि अंश कला विकला राशि अंश कला को कलात्मक बना करके 200 से भाग देते हैं तो जो भागफल प्राप्त होता है वह वर्ष रूप में प्राप्त होता है। फिर शेष को 12 से गुणा करके 200 से भाग देते हैं तो एक मास प्राप्त होता है। पुनः शेष में 30 से गुणा करके 200 से भाग देते हैं तो दिन प्राप्त होता है। यहाँ पर 200 से भाग देने का मतलब यह है कि एक नवमांश 200 कला के बराबर होता है, इसीलिए 200 से उसको भाग दिया जाता है। ग्रह जितने राशि अंश कला बीत चुके हैं उनको एक बार कलात्मक बना करके उसको 200 से भाग देंगे तो जो शेष प्राप्त होता है, जो लब्धि हमारी प्राप्त होती है वह वर्ष होता है। फिर उसके बाद गुणा करते हैं 12 से तो मास होता है। फिर उसके बाद शेष में 30 से गुणा करते हैं तो वह दिन में प्राप्त होता है। आप इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझेंगे क्योंकि यह नवमांश पद्धति पर आधारित है तो इसीलिए इसको 200 से भाग देते हैं और जितने ग्रहों के नवमांश बीत चुके होते हैं सामान्य रूप से मनुष्य की उतनी ही आयु एक प्रकार से मानी जाती है। तो आप एक उदाहरण से इस बात को समझने का प्रयास करेंगे। आप देखें डिटेल इस प्रकार से, 24 जनवरी 1956 का जन्म है, रात्रि के आठ बज के पैंतीस मिनट, चित्तौड़गढ़ राजस्थान का। तो इनका लग्न सिंह लग्न प्राप्त हो रहा है और नवमांश कर्क राशि का नवमांश प्राप्त हो रहा है। इसमें सभी ग्रहों के राशि अंश कला विकला के जो मान हैं वो भी दिए हुए हैं, आप उनके मानों को भी देख सकते हैं। जैसे ग्रह लग्न जो है सिंह लग्न था, उसके तेरह अंश और नौ कला। यहाँ पर विकला का प्रयोग नहीं करना चाहिए, केवल कला तक का ही गणना करनी चाहिए। तो कला बनाने का सूत्र क्या है? तो राशि संख्या को 30 से गुणा करेंगे और उसमें अंश जोड़ देंगे, पुनः उसको 60 से गुणा करेंगे और जो कला है उसको जोड़ देंगे, तो हमारा कला प्राप्त हो जाएगा। एक उदाहरण के बाद माध्यम से इसको हम समझने का प्रयास करते हैं। अंशायु पद्धति में या जिस प्रकार से आयु साधन किया जाता है उन सभी में लग्न सहित सूर्यादि सात ग्रहों की गणना की जाती है, राहु और केतु का ग्रहण उसमें नहीं किया जाता है। तो आप देखें जो राशि अंश कला है, चार रा, राशि तेरह अंश नौ कला। अब इसको हमको परिवर्तित करना है, कला में बदलना है। तो सूत्र क्या था? राशि को 30 से गुणा करेंगे, तो राशि संख्या थी हमारी चार, इसको 30 से हमने गुणा किया तो आया 120। अब इसमें 13 अंश जो हमारा पहले से ही था उसको हमने जोड़ दिया तो पूरे अंश हमारे प्राप्त हो गए 133। अब इसको 133 अंश को 60 से हमने गुणा किया तो आया 7980। इसमें 9 हमने जोड़ दिया क्योंकि 9 कला हमारे पास पहले से ही उपलब्ध थी, तो इसको हमने जोड़ दिया तो पूर्ण रूप से 7989 ये कला प्राप्त हो गई हमारी सूर्य की। तो सत्याचार्य का जो अंशायु साधन है उसमें सबसे पहले सूर्य लग्न सहित सूर्यादि सात ग्रहों के कला पिंड हम बना लेते हैं। तो कला बनाने का यही सूत्र है और इसी आधार पर ये सूर्य, चंद्र, मंगल इत्यादि ग्रहों के कलात्मक पिंड बनाए गए हैं, जो आप इस बॉक्स में देख सकते हैं। चंद्रमा का कलात्मक पिंड तीन हज़ार पाँच सौ तेरह है, मंगल का तेरह हज़ार चार सौ बीस कला है, बुध का सत्रह हज़ार दो सौ इक्कीस है। ये सूर्य सहित सात ग्रह और लग्न, इनका यह कलात्मक पिंड बनाया गया है। और आप इस चक्र में देखें, लग्न को, लग्न के जो अंशादि हैं या सूर्यादि ग्रहों के जो अंशादि हैं, सीधे उसको साठ से गुणा करके अंश जोड़ देने पर भी ये कलात्मक पिंड प्राप्त हो जाते हैं। तो ये आपको एक उदाहरण के माध्यम से पुनः इसको समझाने का प्रयास करते हैं कि जो अभी जो सत्याचार द्वारा आयु का साधन किया गया था वो कितना आया। तो सबसे पहले आचार्य सत्य बोलते हैं कि ग्रहों को आप सत्योक्ते ग्रहमिष्टम लिप्ति कृत्वा कला बना, बना लीजिए। तो पूर्व साधित विधियों से हमने सूर्य का कलात्मक मान प्राप्त कर लिया। तो सूर्य का कलात्मक मान हमारा आया है सोलह हजार आठ सौ बाईस। मतलब सूर्य के जो राशि, अंश और कला थे उन सबको गणना करने के उपरांत ये हमें प्राप्त हुए, जैसा कि पूर्व उदाहरण में आपको बताया गया था। अब देखते हैं उसको 200 से भाग, 200 से भाग पहले बार में देते हैं तो 200 से भाग देने पर चौरासी प्राप्त हुआ। फिर शेष हमारा प्राप्त हो गया 22। इस 22 को 12 से गुणा किए दो सौ चौंसठ प्राप्त हुआ। पुनः दो सौ चौंसठ में 200 से भाग देंगे तो एक मास प्राप्त होगा। शेष हमारा चौंसठ बचा, चौंसठ में पुनः 30 से गुणा करेंगे तो 1920 प्राप्त हुआ। पुनः 1920 को 200 से भाग देने पर 9 प्राप्त हुआ। तो पूर्ण रूप से प्राप्त हुआ चौरासी, एक और 9। ये इस चौरासी को मंडल भाग विशुद्धे, मंडल भाग से विशुद्ध करना चाहिए, अर्थात 12 से उसको शुद्ध करना चाहिए, क्योंकि इस चौरासी का मतलब यह है कि चौरासी नवमांश आपके बीत चुके हैं। तो इसको 12 से शुद्ध करने पर जो प्राप्त होता है, जो भागफल प्राप्त होता है, वही वास्तविक वर्ष होता है। तो यहाँ पर शून्य प्राप्त हो रहा है, शून्य अथवा 12 आप उसे कह सकते हैं। तो सूर्य का जो कलात्मक मान 16,822 था, उसको 200 से जब हमने भाग दिया तो हमारे पास 12 वर्ष एक मास और 9 दिन प्राप्त हुए। तो इसी प्रकार से लग्न के चंद्र, मंगल, बुध इत्यादि सभी सात ग्रहों के मानों का साधन किया गया है। आप इसमें देख सकते हैं। सरलता हेतु आपको स्पष्ट प्रदर्शित कर दिया गया। सभी ग्रहों का इसमें मान साधन उदाहरण के रूप में नहीं किया गया है, एक उदाहरण के लिए आपको बता दिया गया है और उसी प्रकार से आपको अन्य साधन करना चाहिए। अब आप इस चक्र में देखें कि जो साधन किया गया, जैसे सूर्य का भी हमने साधन किया, उन उसके कला बना करके 200 से भाग दिया तो 12 वर्ष एक मास और 9 दिन प्राप्त हुआ। इसी प्रकार से जब लग्न का साधन किया गया तो 3 वर्ष 11 मास और 10 दिन प्राप्त हुआ। चंद्रमा का 5 वर्ष 6 मास 23 दिन प्राप्त हुआ। मंगल का 7 वर्ष 1 मास 6 दिन प्राप्त हुआ। इसी प्रकार से सभी ग्रहों का प्राप्त हुआ। और अंत में इन सभी का जब योग किया गया तो 48 वर्ष 6 मास और 4 दिन प्राप्त हुए। तो ये अंशायु साधन द्वारा प्राप्त ग्रहों की एक मध्य आयु कहें जो 48 वर्ष 6 मास और 4 दिन प्राप्त हुई है, यह एक सामान्य आयु हुई है। अब इस आयु के आगे कुछ संस्कार किए जाते हैं, वृद्धि संस्कार किए जाते हैं, हरण संस्कार किए जाते हैं, जिससे आयु में कुछ वृद्धि होती है और कुछ ह्रास होती है। तो अगले वाले वीडियो में आप इसको अवश्य देखें कि इसमें कौन-कौन से और संस्कार किए जाते हैं जिससे जातक की स्पष्ट आयु प्राप्त होती है।